Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैपकट का अगर आप ओरिजिनल ऐप डाउनलोड करना चाहो, कैपकट का प्रो वर्जन ऐप अगर आप अपनी स्मार्टफोन में डाउनलोड करना चाहो, इंस्टॉल करना चाहो, तो कहां से डाउनलोड एंड इंस्टॉल आप कर सकते हो कैपकट का प्रो वर्जन। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं कैपकट का प्रो वर्जन ऐप किस तरीके से और कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम अपने प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेते हैं और प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर प्ले स्टोर में न्यू अपडेट के कारण फ्रेंड्स सर्च ऑप्शन नीचे आ गया, इस पर आपको क्लिक कर देना है। सर्च ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद friends search bar Play Store का टॉप साइड में देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कैपकट लिखकर सर्च कर लेना है। अब जैसे ही कैपकट आप लिखकर सर्च करते हो फ्रेंड्स, तो यहाँ पर कैपकट आपको देखने को नहीं मिलता है। Looking for CapCut video editor इस तरीके से लिखा हुआ आता है, this app exit available देखने को मिलता है, यानी कि ये ऐप इंस्टॉल नहीं हो सकता है यहाँ से। तो यहाँ पर कैपकट का प्रो वर्जन डाउनलोड करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ से आपको बैक हो जाना है। और बैक होने के बाद फ्रेंड्स, अगर आप कैपकट का प्रो वर्जन डाउनलोड करना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये जानकारी होनी चाहिए फ्रेंड्स कि अगर आप कैपकट का प्रो वर्जन डाउनलोड करते हो तो आपके सोशल मीडिया में जो भी आपका अकाउंट होगा, जैसे कि इंस्टाग्राम आईडी या यूट्यूब पर चैनल, उससे अगर आप वीडियो एडिट करके डालते हो इंस्टाग्राम पर या यूट्यूब पर अपने, आपका सोशल मीडिया अकाउंट खतरे में पड़ सकता है। अब ऐसा क्यों फ्रेंड्स आप लोग कहेंगे, तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि फ्रेंड्स इंडिया में बैन होने के कारण फ्रेंड्स कैपकट आपको प्ले स्टोर पर देखने को नहीं मिलता है। और capcut pro का बात करें फ्रेंड्स, अगर आप capcut pro को डाउनलोड करके उससे वीडियो एडिट करके अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर डालते हैं फ्रेंड्स, तो आपको अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर खतरा आ सकता है, स्ट्राइक जैसे। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि बहुत लोग एडिट करके डाल रहे हैं capcut pro से, तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि जब तक आपका यूट्यूब कंज्यूम नहीं कर लेता है, यानी सोशल मीडिया पर अकाउंट सही से देख नहीं लेता है, तब तक आप बचे हुए हो। और जैसे ही आप पकड़े जाओगे तो स्ट्राइक 100% आपको कैपकट के वीडियो एडिट जो किए हो उस पर डाले हो अपने अकाउंट पर, अपने यूट्यूब चैनल पर 100% आपको स्ट्राइक लगना ही है, लगना है। तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि capcut pro को आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। उससे बढ़िया बढ़िया आपको प्ले स्टोर में ऐप देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि VN app हो गया। अगर आप VN app लिखकर सर्च करते हो फ्रेंड्स, तो कैपकट का ये बाप कहा जाता है। जैसा कि अगर आप VN इस तरीके से लिखकर सर्च करोगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको VN का ऐप देखने को मिल जाएगा, जो काफ़ी अच्छा वर्क करता है वीडियो एडिटिंग में। तो फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो एडिटिंग के लिए उपयोग करना चाहते हैं तो आप VN app से आप वीडियो को बहुत स्मूथली और अच्छी तरीके से एडिट कर सकते हो। कैपकट से भी अच्छा आप इसमें एडिट कर सकते हो अपने वीडियो को।
और आपको कोई खतरा भी नहीं होगा आपके सोशल मीडिया अकाउंट का। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप capcut pro को डाउनलोड करते हो फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको आपके डाटा की प्राइवेसी को लीक करेगा। इसके साथ साथ फ्रेंड्स यहाँ पर capcut pro जो ऐप है वो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, वह आपके डाटा को कंज्यूम करके दूसरे कंपनी को बेच देता है और आपका सोशल मीडिया अकाउंट से लगाकर आपका बैंक अकाउंट भी खतरे में आ सकता है। तो मेरा सजेस्ट मानिए फ्रेंड्स कि अगर आप capcut pro को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मत डाउनलोड कीजिए। अगर आपने डाउनलोड भी कर रखा है तो उसे अनइंस्टॉल कर दीजिए तुरंत का तुरंत, नहीं तो आपका सोशल मीडिया अकाउंट खतरे में आ सकता है। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।